Hello friends, I am Nandini, welcome to our channel Wi-Fi Study with Nandini, जहांपर हम बात कर रहे हैं, 4 Feb 2023 के Current Affair के बारे में, तो आईए देखते हैं क्या है हमारी इस क्लास में, डिस्कस करते हैं हमारी पहले न्यूज, फर्स्ट न्यूज है हमारी विश्व कैंसर दिवस के बारे में, वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है कब, 4 Feb को मनाया जाता है, और इस बार की जो थीम थी, वो थी Close the Care Gap, और आपको बता दे कि कैंसर शब्द की जो उत्पत्ती हुए है, जो शब्द किस ने दिया है, तो यूनानी चिकिस्सक हिपोक्रेट्स ने दिया है, जिनको चिकिस्सा का जनक भी कहा जाता है, सबसे पहला जो कैंसर डे था, वो 2008 में सेलिब्रेट करा गया था, और आपको बता दे कि इंटरनेशनल लेवल पर कैंसर को किस तरीके से कंट्रूल किया जाए, इसकी पहचान कैसे की जाए, इसका इलाज क्या है, इसके लिए अवेरनेस फैलाने का काम किया जाता है, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, लैब ग्रोन टाइमंड की, यानि LGD की, LGD क्या है, LGD लैब में विक्सित ऐसे हीरे हैं, जो विसिस्ट तक्नीक से बनाये जाएंगे, और जिनकी फॉर्मेशन बिल्कुल नेचुरल हीरे जैसा रहेगा, यानि जो उनका भौतिक और रासानिक संगठन है, बिल्कुल नेचुरल हीरे जैसा रहेगा, इसके लिए जो IIT मदरास है, उसको 5 साल के लिए 242 करण रूपय का अनुदान दिया जा रहा है, जिससे वो इस तरीके का की मशीने बनाएं, जो ये कित्रे महीरे बना सकें, और वो सारी टेक्नोलोजी विक्सित करें, जिसके माध्यम से इस तरीके के हीरों को बनाया जा सकें, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, अंतरास्टिय सौर संगठन के बारे में, अंतरास्टिय सौर संगठन का जो मुख्याला है, वो भारत के गुरुग्राम में है, और आपको बता दें कि अंतरास्टिय सौर संगठन पर 113 देशों ने, इसके framework पर पहले ही समझोता कर लिया है इस समझोते पर पहले ही हस्ताक्षर कर दिया है और 86 countries ऐसी है जो इसको साइन कर देंगी और साथ में ही जो हाँ और इस अंतराश्चिर्स और संगठन में कांगो भी अब शामिल हो गया है और देखो one sun one world one grid जब यह संधी करी गई थी तो यह जो बात कही गई थी कि one sun one world और one grid के बारे में बात किया गया था और साथ में 30 नवंबर 2015 को फ्रांस के राश्च्पती और भारत के जो प्रदान मंत्री थे उनके प्रयासों से ही पेरिस में ऐसा हो पाया पेरिस में कोप सम मेलन था 21 और जिसमें 121 सौर संसाधन संब्रद देशों के साथ यह जो अंतराश्य सौर गट बंदन है उसको शुरू किया गया था कॉंगो लोकतांत्रिक गनराज्य के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखो यह अफरीका का दूसरा सबसे बड़ा देश है यानि अकर हम चेतरफल के एरिया वाइस देखे तो दूसरा सबसे बड़ा देश है इसकी जो राजधानी है वो किशांसा है मुद्रा यहां की कॉंगो फ्रैंक है और यहां की जो कॉंगो नदी है वो भूमदे रेखा को दो बार पार करती है यह अपने आप में विश्वर की एक मात्र नदी है अब हम बात कर लेते हैं कि भारती रेलवे जो देखो जो रेल मंत्री कौन है अश्वनी वैश्णोजी तो अश्वनी वैश्णोजी ने गोशना करी है कि भारत में भी हाइड्रोजन ट्रेन दिसंबर दो हजार तेईस तक बनकर तयार हो जाएगी और पहली जो हाइ सरकिट है उसके बीच में चलाई जाएगी और आपको बता दे कि अभी हमारा बजट सेशन हुआ है तो बजट सेशन में बजट लागो किया है तो रेल बजट के लिए रेल बजट के लिए 2.41 लैक करून रूपे दिये गये हैं वितमंत्रे निर्मला सीता रमण के द्वारा और अब पहले की तरह से रेल बजट अलग से प्रस्तुत नहीं होता बजट में ही रेल बजट का हिस्सा प्रस्तुत किया जाता है वितमंत्रे निर्मला सीता रमण के द्वारा गवर्मेंट ई मार्केट प्लस जो जेम है उसने क्या किया है चालू वितवर्ष में 1.5 लैक कर जो ग्रोथ है वो हासिल कर लेंगे मतलब उतने मुले का हम सामान बेज देंगे लेकिन अभी ही 1.5 लैक का जो जो इसकी ग्रोथ है वो हो गई है और उमीद है कि ये इससे जादा ग्रोथ हासिल कर लेगा अब देखो इसके बारे में थोड़ा सा जेम के बारे में बात कर ले यह एक online platform है इसको 9 अगस्ट 2016 को launch किया गया था इसका उदेश है कि किस तरीकी से जो सरकारी खरोत परोक्त होती है उसमें पारदर्शित आए जेम एक ऐसा platform है जो कारिगर बुनकर या start-ups महिला उद्यमियों को या MSMEs जो होती है उनको एक platform देता है कि वो वहाँ पर आकर अप अपना सामान वो बेचे यहां से जो सामान है वो मंत्राले और जो सरकार के बिभिन डिपार्टमेंट है वो खरीदते हैं देखो इस platform से कोई जो private company है वो नहीं खरीच सकती हाँ कोई व्यक्ति जरूर बेच सकता है सौधी अरब क्या कर रहा है सौधी अरब AFS Asian Cup 2027 की मेजव अब ही सौधी अरग के मनामा में मनामा के बहरीन में 33rd नंबर की जो AFC Congress होई है मतलब एक सम्मेलन हुआ है किसका AFC Asian Cup का ठीक है ना तो उसमें डिसाइड किया गया है कि जो 2027 का जो AFC Asian Cup होगा वो कहाँ पर होगा सौधी अरब में होगा और अक्टूबर 2013 में शुरू होने वाले क्वालिफाइंग जरन के साथ टूर्णामेंट से पूरे एशिया का सबसे रोमांचक प्रतिवाश रामिल होगा ठीक है AFC Asian Cup क्या है तो ये भी अंतराश्टी Football Association प्रतियोगिता है जो AFC फुटबॉल संग के अंतरगत आती है ठीक है न और AFC फुटबॉल संग की सम्मिट जो हुई थी साथी अरब के मनामा में उसे में ये डिसेजन लिया गया किस 2027 का जो AFC Asian Cup है वो कहाँ पर होगा साथी अरब में संचालित होगा केद्र सरकार ने किसानों की आयग को बढ़ाने के लिए PM कुसम योजना शुरुआत की है देखो अब सबसे पहले कोई भी PM कुसम ये जो शब्द है इसकी मीनिंग को समझना जरूरी है इसके फुल फॉर्म के बारे में बात कर लेते हैं तो PM मतलब जरुआ ऐना ना körयाँ किसान उर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महावियान इसकी शुरुबास करी है जिसका उदेशय क southwest जिसका उद्देशय ये है कि किस तरीके से किसानों की आई को दूजना किया जाए है आद इसके लिए क्या करेगी किसानों को सोनर किसान जो है solar panel बनाएंगे लगाएंगे और जिसमें से जो लागत होगी जितनी भी लागत होगी उसका 10% किसान देगा 30% central government देगी 30% जो राज जे state government देगी और जो 30% वाला हिस्सा है उसमें किसान bank से loan ले सकता है जिसमें सरकार उसकी मदद करेगी ठीक है तो बाकी जो भी उर्जा का प्रियोग करना है किसान अपने हित के लिए कर सकता है और जो बची हुई उर्जा है या विद्धूत है उसको डिसकॉम खरीद लेगा है ना मद्धि प्रदेश की government ने क्या किया है कि देखो मद्धि प्रदेश की government ने भुपाल में एक जगह है जिसका नाम है इसलाम नगर गाउं उसका नाम बदल कर क्या कर दिया गया है जगदीशपूर कर दिया गया है और आपको बता दें कि सेंट्रल गवर्णमेंट ने इसके लिए पहले ही मद्धि प्रदेश गवर्णमेंट में जो होशंगा बात था उसका नाम बदल कर नर्मदा पूरम कर दिया गया था और नसरुल्ला गंज का नाम बदल कर भेरुंडा कर दिया गया था नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि देखो जो हमारा शहरी आवास और शहरी मंत्राल है वो और Engineers India Limited इन दोनों के बीच में एक TIEF हो रहा है TIEF किस चीज को लेकर हुआ है कि किस तरीके से जो हमारे शहर है उनका जो गीला कूडा है है ना या जो गीला अपसिस्ट है उसको किस तरीके से उर्जा में तब्दील की जाए तो इसके लिए कहा गया है कि हरित विकास के लिए मिलियन प्लस शहरों में अपसिस्ट से उर्जा और जैव मिथिन शेन पर्योजना के लिए ये MAU पर सिगनेचर करा गया है अब ये क्या है इसके बारे में थोड़ी से बात कर लेते हैं तो देखो सबसे पहले हम बात करेंगे कि फर्वरी 2022 में PM मोदी ने इन दौर में एशिया का सबसे बड़ा नगर पालिका ठोस अप्षिस्ट आधारित गोवर्धन सन्यत्र का उद्गाटन किया गया था ठीक है और अब जब सुक्षता मिशन का 2.0 चल रहा है ठीक है जो 2.0 एडिशन चल रहा है उसमें ये कहा जा रहा है कि गोवर्धन और सतत योजनाओं से जुड़े जैव मिथिंशेन यंत्र लगाये जाएंगे और इसे अक्षय उर्जा बनाई जाएगी और ये कितने प्लांट बनाने की योजना है तो 25 मिलियन प्लस शहरों को चुना गया है इन प्लांट को बनाने के लिए यान एक तरीके से एक प्लांट बनाया जाएगा जिसके माध्यम से जो शहरों का अपसिस्ट गीला पदार्थ है या जो अपसिस्ट गीला गीला पदार्त है उसको किस तरीके से उरजा में तब्दिल किया जाया या जै वो मिथेंशेन उरजा में तब्दिल किया जाया इसके बाद हम बात कर लेते हैं Statue of Equality के बारे में देखो, Statue of Equality के एक साल पूरे हो गए हैं, और इस अवसर पर एक समता कुम्ब 2023 का आयोजन किया जा रहा है तेलंगाना के हैदराबाद में, इसका नित्र तो कौन कर रहा है, समता कुम्ब समारो का नित्र तो कर रहा है, श्री मन्ना नारायन, रामानुज, चिन्ना जीर स्वा समता की जो प्रतिमा है, ये किसके उपर बनाई गए है, तो ये वैशनो संत्र रामानुज, चारे की प्रतिमा है, जो इग्यारन शताब्दी के वैशनो संत्र थे, और ये प्रतिमा कितनी उची है, तो 216 फूट उची प्रतिमा है, और ये कहां पर है, तो हैदराबाद के करोन रुपे की लागत आई थी नेक्स हम बात कर लेते हैं कि DCPCR यानि दिल्ली बाल अधिकार सनरक्षन आयोग उसने क्या किया है उसने वाटसप चैट बॉक्स जिसका नाम है जिसका नाम है बाल मित्र वो लॉंच कर रहा है बाल मित्र के द्वारा क्या किया जाएगा तो दे लोग अपनी शिकायतों को रजिस्टर कर सकें जो भी उन्हें बच्चों से रिलेटेड या जो भी उन्होंने शिकायतें दर्ज की हैं उस पर नजर रख सकें और उनकी जो भी जानकारी है वो ले सकें उनको जो कुछ भी इससे रिलेटेड सूशना चाहिए वो मिल सकें तो इस उदेश से चैट बॉट बनाया गया है DC-PCR के द्वारा इसका उदेश है कि किस तरीके से जो हमारे बच्चे हैं उनको सुरक्षित किया जाए और किस तरीके से आयोग और जो बच्चे हैं या उनके पेरेंट्स हैं उनके बीच में कम्यूनिकेशन को बहुत अच्छे से इ देखो ये जो उडान योजना है ये परण मंतरी नरेंदर मोली के दौारा इस उदेश से स्टार्ट की गई थी कि जो आम जनता है उसको कम पैसे खर्च करके जो ये उडान की सेवा है वो मिल सके है ना तो इस उदेश से करा गया था तो अभी जो ये जो इसकीम है वो चल रही है तो उड़े देश का आम नागरिक यानि जो उड़ान योजना है उसके तहट अभी एक और फ्लाइट स्टार्ट करी गई है किसके बीच में जमशेदपूर से कोलकता के बीच में और हमारे ओडिसा के वीके पांडियान को FIH President Award 2023 से सम्मानित किया गया देखो अभी हमने पहले भी पढ़ा था कि जो जो FIH ओडिसा हॉप की पुरुष विस्वकप 2030 कहां पर आयोजित किया गया था भूवनेश्वर राउर केला में जिसका फाइनल खेला गया था ठीके ना तो अब आपको बता दें कि जो FIH के अध्यक्षें वो कौन है तैयब इक्राम है और तैयब इक्राम ने ही जो सच् इसलिए उनको राष्टपती पुरुसकार दिया जा रहा है FIH राष्टपती पुरुसकार दिया जा रहा है आपको बता दें कि ये पुरुसकार होकी में जो लोग जो लोग अच्छा काम करते हैं या इसके और्गनाइजेशन से जुड़े हुए हैं उनको दिया जाता है उनकी सेवाओं के लिए तो इसलिए विके पांडियन को FIH President Award दिया गया है किसके द्वारा FIH के द्वारा जजू बेंद्र चहल के बारे में बात कर लेते हैं जिन्होंने T20 में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले भारतिय खिलाडी बन गए हैं इन्होंने इतिहास करा है ठीक है यायात्सो जील कहां पर है लद्दाक में है और इसको जया विवित्ता विरासत यानि बायो डाइवर्सिटी हैरिजिट साइड में इसको शामिल कर लिया गया है जो ये जील है यायात्सो जील इसको पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है यानि यहां पर आकर प रहती है इनके जो पक्षियों की मात्रा है वो बहुत जादा यानि अलग अलग प्रकार की पक्षिया यहां पर पाई जाती है इसलिए ऐसा किया गया है अच्छा जया विवित्ता प्रबंधन समीती और थुमा चांग गाउं की पंचायत सिक्क्यो और हिमाले परियोजना ने स प्रायुक तरोप से इसको यानि यायात्सो जील को क्या किया है जया विवित्ता जो बायो डायवर्सिटी जो है उसमें शामिल करने की गोशना करी है जया विवित्ता विरासत क्या होती है तो देखो जया विवित्ता विरासत जो है वो हमारे जो जी वो जन्तु है उनको ब सबसे पहले आपको बता दें कि यह जो जयाव विवित्ता अधिनियम 2002 के तहट, 2002 की धारा सैथकिस में रिखांकित किया गया है, जयाव विवित्ता विरासत किस तरीके की होगी, है ना, भारत को 2025 में मैडरड अंतरास्टिय पुस्तक मेले में मुख्य देश के रूप के तौर पर आमंतित किया गया, हमने अभी कुछ ताइम पहले पढ़ा था, कलकता बुक फेयर, ओके, तो वहाँ पर हमने इस, जो हमारा जो थीम था, इस पेन था, वो क्या था, थीम देश था, इसी तरीके से मैडरड पुस्तक मेला होगा, 2025 में, और इस इंटरनेशनल बुक फेयर क के लिए जो थीम देश है, वो कौन है, भारत है, इरना कुलम दस हजार नए MSME पंजिकरित करने वाला पहला जीना बन गया है, इरना कुलम जीला कहां पर है, तो केरल में है, और आपको बता दे कि केरल जो इस टेट है, उसने MSME इसको बढ़ावा देने के लिए, जो पिछल यह ट्यो टैग लाइन है, इसके साथ में MSME को बढ़ाने के लिए काम करा था, किसने केरल सरकार ने, और इसलिए उद्यम अभियान भी चलाया गया था 22 में, और उस 2022 को उद्यम वर्ष के रूप में भी सेलिबरेट किया गया था, केरल सरकार के द्वारा, अब जो एरना कु है, एक रिकॉर्ड बनाया गया है, प्रसित कन्नड लेखा कौन है, केवी तिरु मलेश, उनका हैदराबाद में निधन हो गया, और आपको बता दे कि इन्होंने भी साहित्य अकादमी पुरसकार, इन्होंने साहित्य अकादमी पुरसकार जीता था, और इसलिए बहुत है, यह कौन है, कन्नड लेखा कह, जिनका नामे केवी तिरु मलेश, इनका 82 वर्ष के में निधन हुआ है, ठीक है, इसके बाद हम बात कर लेते हैं, फिल्म निधमाता, दादा साहफाल के पुरसकार से सम्मानित के विश्वनात का, जो के विश्वनात जी हैं, उनको दादा साहफाल के पुरसकार मिला था, और उनका हैदराबाद में निधन हो गया है, यह कितने साल के थे, यह 42 सारी, यह बान भी वर्ष के थे, और साथ में ही आपको बता दें, कि इन्हों ने आत्मा गोवरम नामक फिल्म से शुरुआत करी थी, और इनको बान में बे, 92 में पदम इंपॉर्टन परसन है, क्योंकि दादा साहफाल के पुरसकार इनको मिला था, साथ में इन्होंने तेल कु तमिल और हिंदी फिल्मों भी लोकुर्यता हासिल करी थी, इसलिए यह बहुत इंपॉर्टन परसन हो जाते हैं, कोशन पेपर के अकॉर्डिन देखा जाए, एक्ज करिए और सब्सक्राइब करिए, जादा से जादा लोगों तक पहुचाईए, साथ में ही जो यह टेलिग्राम का लिंक दिया गया है, इसमें जो भी पीडियाफ या जो भी कॉंटेंट पढ़ाया जाता है, मेरे द्वारा मटीगल जो भी प्रोवाइड करा जाता है, उसको दिया जाता है, तो टेलिग्राम के लिंक पर जाकर आप पढ़ सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, थैंक यू.